खबर यूपी के बलिया से है जहां बलिया जन्पत के हलती धाना शेत्र के सोनवानी गाउं के उत्तर टोला में ट्रिपल मर्डर में पिता और दो पुत्रों की मौत से थड़ाया इल्लाका इराकाई लोगों में एक देशत का माहौल बन गया है पूरी घटना में पैसे के लें देन का मामला बताया जा रहा है जिसको लेकर बलिया पुलिस ने घटना के आट घंटे में ही खुलासा कर दिया जिसमें चार अभिक्तों को गिरखतार कर जेल भेज दिया गया है चारों अभिक्तों के पास से आला कतले चाकू और मुवाइल को बरामत किया गया है और धाई लाख रुपे बरामत किये गये है घटना की जाच के लिए पांस टीमें लगाई गई थी और घटना की अपडेट शासन और डी जी पी मुख्याले से भी मॉनिटर किया जा रहा सब्सक्राइब की रिपार्ट को पुलिस वहां पर गई उसके बाद अपनी प्रक्षी शुड़ी कि उसमें यह लगा कि जो वूंस है वह स्टैप्ट वूंस है और उसके बाद मालूम पड़ा कि यह यहां के रहने वाले हैं श्री विक्रम करके नाव पहचाना तो उनके देखी गई तो फिर इनके बैग्ग्राउंड के बारे में जब चैक किया गया तो इनके जो एक बेटे और है संदी तो उनको भी डूड़ा जा रहा था लेकिन इस बीच में मालूम पड़ा कि इनकी कुछ अधावते हैं कुछ लोगों के नाम मालूम पड़े जब सारे नाम है प्रवेन उर्खोला मानवेंद्र प्रताफ सिंग उर्ख छोटू और अमन सिंग उर्ख सोनू और संजीत सिंग उर्ख मोर्की चंदी तो इन में से जब हम लोगों ने पूस्ता शून गी उसके बाद मालूम पड़ा कि एक जो संदीप है उनको भी नहीं लोगों ने इस बीच में पुलिस चूकी चानवीड करी रही थी और यह सुचना मिलने के बाद फिर कुए कर पानी निकाला गया और उसमें भी जो एक और ड़ड़ी में वो मिली तो इस प्रकार से तीन लोगों का मड़र इन लोगों ने किया गल रात से करीब नौ साड़े नो बजे के बात से उससे पहले से इनोंने जो तैयारी कर रखी थी इनका बैक्राउंड बेसिकरी जो चार लोग है जो इनोंने अभी तक बताया है इनके लेंदेन के कुछ माम्रे थे संदीप के साथ और कुछ इनकी पुरानी मन में कुछ बाते होंगी जिस कारण सी अलोग मारना चाते उसकी तैयारी यह चार पास इन से कर रहे थे इसके लिए इनोंने चापू भी खरी दे थे और तैयारी करके यह कल रात को आये थे कुछ कारों से संदीप को और रिक्रम को इन्होंने बाहर बुलाया हुआ था और बाहर बुला करके सबसे पहले इन्होंने संदीप को मारा फिर रिक्रम को मारा और उसके बाद इनको मालूम था कि इनकी पिताजी को मालूम है कि हम लोग उनको बुला करके ले गए हैं तो वो क एक छोटा उसमें करीब ठाई लाग हुपे मौजू थे उसमें करीब ठाई लाग हुपे मौजू थे और यह लोग उस पैसे को भी ले गए जो कि आपके सामने परामत है। पुलिस ने तप्सीश में क्योंकि अग्यातना मामला था बहुत चलेंजिंग मामला था बहुत ही नश्यस तरीके से हत्या की गए इसलिए टीमें करीब पांच टीमें बनाई गई थी पॉरणसिक की टीम भी वहां पर जाई थी शुरू से ही लगी हुई थी इस चीज को हम लो नश्यस का फर्दा परश किया है और अधनलिए चार उब्योक्ति बेंगे से अधियां है